Good morning students आप लोग भी बिसबरी से result का इंतिजार कर रहे होंगे और मैं आप लोगों को result बताने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं आपको क्या बताने वाला हूँ हर class के 3rd topper का list में बोलने वाला हूँ 3rd class 3rd topper में जो भी जिसका जिन students का नाम है उसका नाम बताने वाला हूँ सबसे पहले मैं class 6 से start करूँगा फिर 7 फिर 8 फिर 9 ठीक है फिर उसका ही 3rd, 2nd and 1st topper का नाम मैं लोगा और मैं आपको दिखाऊँगा भी और साथ में आज के result में एक नया चीज भी बताऊँगा और वो है rank जितने भी students का paper हुआ था test हुआ था उसमें से आपको कौन सा rank मिला है school में आप कहां stand करते हैं इसके बारे में भी मैं बताऊँगा आपका rank आपको पता चल जाएगा जैसे बड़े-बड़े competitions में होता क्या रेंक बताया जाता है कि हर स्टूडेंट का एक rank होता है तो वो rank मैं आपको बताने वाला हूँ और आप next test में अपने rank में improvement ला सकते हूँ ठीक है तो चलिए start करते हैं और उसके बाद मैं फिर से एक बार remind करता हूँ उसके बाद मैं आपको correct question और answer बताऊंगा और आप अपने notebook में उसको जरूर लिख लेना विडियो देखते हुए ठीक है so start करते हैं students सबसे पहले मैं third topper class 6 का नाम लेने वाला हूँ ध्यान दीजिएगा third topper class 6 देखे class 6 third topper ठीक है so देखते हैं किसका नाम आता है third topper में देखे हमारे पास जो नाम है students का उसमें है कि उसको पंदरा में से तेरा नंबर मिले हुए है और उन बच्चों का जो रैंक है जो third topper हुए है उनका रैंक है 117 ठीक है तो अपना रैंक ध्यान रखना बच्चों लिख भी लेना टेस्ट का जब कोंभी में लिखना तो लिख फी लेना रैंक आपको क्या मिला है 117 रैंक मिला है और आपको थर्ड कटेगरी में आप हैं थर्ड टॉपर में हैं आप गर्चुलेशन स्टुडेंट्स पर बिइंग थर्ड टॉपर अफ यूर क्लाश सो फर्स नाम है कुनाल उसके बाद है युवराज सर्मा उसके बाद है आयूज भारतवाज असुतोस जहा शंकर कुमार शोनु एहरवाल कार्तिक राना पलक कॉमल विशाल महतो राकेश कुमार यस मिस्रा रोहित अंसुमन पांडे पवित्र दुबे निखिल तिवारी अभी दिवाकर आयूज कुमार चौरश्या रितेस रोशन और एन आयूज कुमार जहा ये स्टुडेंट्स अपने क्लास के थर्ड टॉपर के लिस्ट में हैं कॉ जिन है कि दो स्टार मिला हुआ है तो मैं आपको सिकन्ट अपर का नाम बताऊं गा जिसमें इसमें सिर्फ पांच स्टूडेंट है और उसमें नाम है दिपानसो, अरुन कुमार, मुहम्मद आमान, आयो, यस कुमार, शिंग, शुभम, ये जो स्टुडेंट्स हैं, इनका जो रैंक है, वो 92 रैंक है, और ये class 6 के second topper है, क्यों राचुलेशन स्टुडेंट्स for being the second topper, आपको मैं बता दूँ कि जो third topper है, second topper ह है, वह, first topper ही category में जाने की कोशिस करें, next test में, और अपना rank बहतर करें, क्योंकि आपका जो position है, 92 position है in your school, okay, so, अब बात करते हैं, कि first topper, ठीक है, first topper में कौन कौन है, मैं देखना चाहता हूँ कि कौन ऐसे बच्चे है, जो first topper का जो number है, जो topper का जो category है, उसमें touch कर पा हैं, देखते हैं, first topper students, yes, अब open होने वाला है, yes, आगया, देखते हैं, कौन है, सबसे पहले, प्रलव जह, आयूस राज, सुएव अली, विशाल रावत, प्रभात ओजह, अमरित कुमार शिशोदिया, अर्पित मिंज, उज्ज्वल कुमार, दिपान्सू, कार्तिक कुमार गुपता, आयूस कुमार, पुस्पेश कुमार, अर्नव मुद्गल, शुदामा, सौर्या सिंग, ओम कुमार, राकेश कुमार, ये जो स्टूडेंट हैं, ये पंदरा में से पंदरा नमबर लाए हैं, और इन्हें रैंक मिला है, वन, कॉंग्राचुलेशन स्टूडेंट्स आप अपने पॉजिशन को बनाये रखो क्लास में, और आपका जो रैंक है, वन है, तो इस वन रैंक को नीचे कभी मताने दो, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको सेवंध क्लास का रिजल्ट बताने वाला हूँ, सेवंध क्लास में जो थर्ड टॉपर है, उ और क्लास में आपको कौन सा बताने वाला हूँ, सेवंध क्लास के थर्ड टॉपर लिस्ट में, पहला नाम है शुमित, मुहम्मद फर्मान अली, आयूस चोहान, सुदीप ठाकुर, कृष्णा, शंतोष मंडल, जतिन जहा, अनिमेश मंडल, आयूस रंजन, हर्यों कुमार सर प्रियांसु चौधरी, राघिल कुमार, अक्षे कुमार, अमित बिक्रम त्रिपाठी, अमन सरकार, ये जो स्टूडेंट है, ये थर्ड टॉपर की कैटिगरी में आये हैं, और मैंने कौना चुलेक करना चाहूंगा, इन्होंने 13 मार्क्स लाए हैं, 15 मार्क्स का जो प्रिपाठी, और इनका रेंक है, 117, 117 रेंक है अपने क्लास में, ठीक है, अपने स्कूल में स्टूल में, ये स्कूल का रेंक है, ओके, चली आगे बात करता हूं, मैं आप लोगों को अब मैं सेकेंड टॉपर का नाम लूँगा, लेकिन मैं एक बार बता दूँ, थर्ड टॉपर का निस्ट पताने वाला हूं, क्लास सेबंत का, ठीक है, देखते हैं, सेकेंड टॉपर कौन है, सेकेंड टॉपर में नाम है, गौरव कुमार, अर्जुन रावत, बिवेक सेथी, युबराज सिंग, अमन यादव, गनेश गोश्वामी, कॉमराचुलेशन इस्टु ठीक है, So, आपका रेंक है, 92, रेंक, ठीक है, आप मेहनद करें और आप first category में like किईए, आप first category में, first category के जो topper हैं, उसमें आप, नाम हो मैं चाहता हूँ, एसा, ठीक है, So, अब देखते हैं, हमारे first category में kौन है, first topper में कौन है, So, let's start, मैं start करता हूँ, और देकना चाहता मैं बड़ी curiosity है मेरे को देखने में कि first category में कौन student है so now yes मेरे सामने list आ चुका है और उसका नाम है रोशन प्रियांसु जैसवाल प्रकाश विकास सिंहराना वेदांत विस्ट निखिल पंत शुमन यादव विबेक कुमार सुधांसु कुमार गुपता तनुज विस्ट, नितिन बैद, प्रियांसु, प्रशांत, विशाल, आदित्यराय, सूरज, अनुड़ाग, बैभव कुमार दुबे, सौरव कुमार दुबे, सौरव कुमार चौबे यह जो student है इन्हें 15 में से 15 marks मिला है so congratulations for being the first upper और आप अपने इस rank को आपको जो one rank दिया गया है, इस rank को बरकरार रखिए, उसको आप पीछे बिलकुल ही मत जाने दीजिए, आप ऐसा कीजिए कि आपका rank हमेशा बना रहे है ठीक है, so congratulations students, many many congratulations for being the first topper चलिए बात करता हूँ मैं अब class 8th को आपको one star दिया गया है, जो भी top है, उनको मैं one star, three star दिया गया है, जो first topper है, ओके second topper को two star and third topper को one star, चलिए बताता हूँ मैं आपको कि अब मैं class 8th का result बताने वाला हूँ, और 8th class में किसका result बताने वाला हूँ, सबसे पहले मैं third topper के बारे बताऊँगा ठीक है, third topper को बताऊँगा, देखते हैं third topper कौन है, class 7 हो गया, class 8 की बात करूँगा class 8 में जो हमारे third topper है, उसका नाम आपके सामने है, स्क्रीन पर, देखिए, इसमें है रोहित, शुभम, राहुल कुमार, नीरज, मुंडा, सुजल सिंग बिस्ट, राम अनुज प्रजापती, अभिमन्यू राज, जुबेर, कार्तिक, हिमानसु, धीरज, आसीस, दीपक कुमार, शानु शर्मा, ये जो student है, हमारे third topper हैं, जिन्हें 15 में से 13 marks मिले हैं और आपका rank है अपने school में 170, उत्यान रखिएगा अपना rank, आप उससे better करने इकोसिस कीजिए, आगे बरते हैं, मैं अब आपको बता दू, third topper, आपको one star मिला है, अब मैं second star वाले जो student से उसका नाम बताऊंगा, देखते हैं, second star लाने वाले कितने student है, और second topper में कौन कौ परवीन तिवारी, दिलिप कुमार, भवेश, शत्य प्रकाश कुमार, प्यूश, चेतन विस्ट, अंकुस कुमार, ये जो student है, हमारे second topper हैं, अपने school में, अपने class में, और मैं उन्हें कौना चुले प्रणना चाहूंगा, और आपको मैं चाहूंगा, कि आप अपने जो number ह हैं, उसको थोड़ा से improve करके first category में आ जाईए, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं कि first category में कौन कौन है, first topper कौन कौन है हमारे उसमें, ठीक है, आपके 8th class में first topper कौन कौन है, देखिए, बहुत सारे student हैं, जो first topper की list में नाम है, उनका, start करता हूं म हरसित नेगी, प्रियांसु रावत, सिव कुमार, शुभम कुमार, विकास कुमार, रविंदर, हर्स कुमार, अमन सिंह नेगी, प्रवीन सिंह डवोला, हर्स कुमार कांत, हर्सित सर्मा, अंकुर बिडालिया, शुभजीत दास, सनी, प्यूस कुमार, गुरुदेव चौधर अभिषेक कुमार मन्जीत प्रशाद बिट्टु सिंग आदित तिवारी अभिराज सिंग यस प्रताप सिंग अमित नंदी करन रावत प्रिंस कुमार बिमलेस अमित गीरी गौरब जौन ये जो स्टूडेंट है फस्ट आपरी के टिगरी में अपने एट ख्लास में स्टूडेंट्स आपका rank है वन ठीक है इस्टूल में आपका जो rank है वो क्या है वन है तो आप अपने rank में को बड़करार रखिए आप अपने rank में से नीचे मताने दीजिए ठीक है तो अब मैं आपको congratulate करना चाहूँगा और मैं बताना चाहूँगा कि आपको 3 star मिले हैं और आप 1st category में हैं अब मैं किसके बारे में बताने वाला हूँ, now 9th class student आप लोग ध्यान दीजिए और आपका result आने वाला है ठीक है, और मैं सबसे पहले मैं जो 3rd category में जो like करने वाले बच्चे हैं, जो student हैं, उनके बारे में बताने वाला हूँ देखे, हमारे जो 3rd category वाले हैं, 3rd topper वाले जो student हैं, उनका नाम आपके screen के सामने अभी जिस्ट आने वाला है देखते हैं, मैं नाम लूँगा, 3rd वाले जो student है, उसका नाम है राहुल, फर्स्ट, उसके बाद रोहित सैनी, अमित कुमार, सौरव कुमार, आनंद कुमार, साहिल अक्रम अंसारी, प्रथम अजय बिस्ट, आयूस कुमार, आयूस रावत, शमीर, अधित्यराज, कृष कुमार, अभिशेक, आयूस, आयूस यादव, नितीस कुमार, हिमानसु, शंदेश, प्रियान्सू शुमित इन्हें 15 में से 13 नबर मिले हैं Congratulations for being the third topper ठीक है आपको रेंक 117 है उसके बाद मैं अब second category का नाम लेना चाहूँगा देखते हैं second category में कौन कौन है second category में है जो second topper है हमारे स्कूल में उसका नाम है विशाल हिमान्सू कुमार स्रिवास्तव तुसार काराकोटी कार्तिक मुहम्मद अरवाज आलम साहिल Congratulations student for being the second topper आपका जो रेंक है रेंक है 92 अब देखते हैं जो most awaited हमारा है और वो है क्या third नहीं second नहीं first topper yes first topper का नाम है देखे बहुत सारे student है जो first topper में आये हैं और उसमें सबसे पहले नाम है प्रिंस जैस्वाल उमा संकर कुमार आयूस नेगी दिपांसु बिपिन पंत हिमांसु कुमार अंकित कुमार प्रियांसु कुमार ठाकुर कुनाल अम्मित कुमार नितेस रजक अभिशेक मौर्या आदित्यराज मिस्रा अन्स, अभिशेक सर्मा, आदित्य राज, शुभम जपतवाल, हरसित पाल धंगर, आसीस ठाकुर, यस पवार, तुशार, जोना बवोंगा, राहुल सिंग, मानस कुमार ठाकुर, दिब्यांस पांडे, आदित्य पराशर, अभिशेक कुमार यह जो student है, they have achieved the rank 1 in your school, और आप first topper है अपने school में, so congratulations students, आप ऐसे ही अपने आपको first topper में बनाये रखें, ठीक है, now, अब मैं आप सभी को यह बताऊंगा, कि कौन ऐसे student हैं, जिन्हें कोई topper के category नहीं मिल पाया, ठीक है, so, मैं आपको बता दूँ, कि check your rank मैंने दे रखा है आप अपना rank जान दीजे, ठीक है, जिन student को first, second, third topper के list में जिसका नाम नहीं है, आप अपना rank देख सकते हैं, मैं ninth class का rank दिखा देता हूँ, जिन्हें first और second, third topper में जिसका नाम नहीं है, ओ अपना rank देख दीजे, देखिए, आपके पास नाम है, यहाँ, मैं just आप screen भी सारे student का नाम लेना बहुत मुस्किल होगा मेरे लिए, लेकिन चलो मैं ninth class का एक बार रिजल बता दूँ, जिन्हें अपना rank आपका सामने लिखा हुआ है, जैसे अनीश सिंग, जीतु कुमार लुहिया, ललित गोश्वामी, प्रिंस जैसवाल, प्रिंस पाल, कौशल कुमार कामत, विबेक साहु, उतकर्ष पांडे, पंचम दास, बॉबी, उतकर्ष कुमार, उपाध्याय, अभिशेक, अजै कुमार, जतिन कुमार, अमन मिश्रा, मुश्कान, गौरभ सिंह रावत, राघव कुमार, अमित, दिव्यांस, आकाश कुमार, शिवम मौर्या, करन रावत रितुराज, खड़ाई, हर्स, विकास पंडित, जैरिको बर्नार्ड, कौशल कुमार, शुब, योगेश यपांडे, प्रियांसु रावत, अभिजीत सिंह, शोनु कुमार, तरुन, उसके बाल है इशान्त लोमर, शंकल्प शर्मा, हरकेस, पवन सर्मा, लोकेश कुमार, राज, तिलक, पटेल, शाजिद, सिवम, मिश्रा, अजै, चंद्रा, भासकर, प्रतीक, हर्स, कुमार, सुजीत, केशब, कुमार, धर्मेंद्र, आप सभी का रैंक यहां दिया गया है, आप उपना रैंक देख लीजे, ठीक है, मैंने रैंक दे रखा है, आप वीडियो को प स्टूडेंट है, जिन्हें, रैंक जिन्हें मिला है, उनको मैं बता दूँ, ठीक है, सो, स्टार्ट करता हूँ मैं, क्लास एट का, क्या है, क्लास एट का जो है, एट है, एट है न, एट, और चेक योर रैंक, दिखिए, यह सारे स्टूडेंट है, जैने रैंक दिया गया है तो आप अपना rank चेक कर सकते हैं वीडियो को pause करके आप देख भी सकते हैं मैं आपको वीडियो में share भी कर दूँगा बहुत सारे student है सबका नाम लेना बड़ा मुस्किल है इसमें मैं first topper second topper third topper का नाम मैंने ले लिया है already आपको जस्त मैं थोड़ा सा दिखा देता हूं कि यह जो student है उन्हें rank मिला है आप अपना rank देख सकते हैं और next test में अपना rank improve कीजिएगा ठीक है उसके बाद मैं 7th class के बच्चों का rank बताने वाला हूं इसमें ललित सिंग्नेगी सबसे उपर है यह है तो आप देख लीजिए अपना नाम इसमें ढूंड लेना और rank आपको यहां मिल जाएगा ठीक है rank यहां मिल जाएगा अपना rank जान लोगा कि आपका rank और आपके marks हितने हैं तो आपको score भी पता चल जाएगा यहां ठीक है तो यह सारे हैं आप ध्यान से देख लीजिएगा इसको देखना क्योंकि सबका नाम मैं नहीं लेना चाहूंगा भी क्योंकि बहुत ज्यादा time लग जाएगा अब मैं six class के rank को बताता हूं six class देखते हैं six class में six class में है ठीक है six class में देखते हैं देखिए आपका rank सामने है और आपके कितने marks मिले हैं उसका भी details है देखिए यह सारे details है तो आप क्या करेंगे सारे बच्चे जितको भी rank मिला हुआ है question में मतलब वैसे तो सारे strengths के लिए मैं कहारा हूं बट आप लोग बिसेश रूप से आप क्या करेंगे अपना जो भी मैं details सभी बताने वाला हूं ठीक है उसको note down कर लेंगे और मैं आप लोगों को अब क्या बताने वाला हूं कि test में सही answer क्या है देखिए word processor software का आपका test हुआ था तो चलिए अब मैं question के बारे discuss करता हूं और उसका answer बताऊंगा सबसे first question था कि what does not contain in the text document कि text document में क्या नहीं होता है तो मैं बता दूँ text document में क्या नहीं होता है number होता है photos होता है alphabet होता है special character क्या नहीं होता है बताइए क्या नहीं होता है तो मैं आपको बता दूँ कि text document में photos नहीं होता है ठीक है आपका photos सही अंसर है इसमें उसके बाद ध्यान दीजेगा a software which is used to make text document insert picture and make attractive using color and picture इसका सही अंसर है word processor software तो अगर किसी ने mistake कर रखा है तो वो please अपने आपको ठीक कर लें उसके बाद what can not be done using word processor software word processor software क्या नहीं कर सकते तो याद रखिया calculation नहीं होता है okay calculation का मतलब होता है उसमें counting कुछ भी calculation का काम नहीं होता है उसके बाद shortcut of bold आप सभी ने सही अंसर किया है control प्लस भी maximum बच्चों ने सही answer किया उसको shortcut of copy क्या होता है shortcut of copy control प्लस ही होता है ठीक है उसके बाद है does the word processor software have the feature of spelling and grammar check क्या word processor software में spelling and grammar check होता है yes होता है ठीक है यह one mark का question मैं डाला हुआ था उसके बाद अब देखेंगे shortcut of find in word processor software control प्लस F होता है उससे हम क्या करते हैं find करते है word processor document में कुछ जूणते हैं उसके बाद मैं ने लोगों के बारे में पूछा है कि यह क्या है तो इसको बता दूँ इसका नाम है word processor software का logo है उसके बाद देखिए if you have to write essay on computer आप अगर essay लेटर कुछ लिखना चाहें तो आप कौनसा software का यूज करना चाहेंगे तो मैं बता दूँ इसके लिए क्या है word processor software इसका सही answer है फिर आप क्या करेंगे इसको submit कर देंगे ठीक है तो आप लोग उल्री अब समिट तो कड़ी रखा है बट मैंने आपको राइट अंसर बता दिया है आप सभी questions को copy में लिख लेंगे और इसका answer भी साथ में लिख लेंगे जिससे कि next paper होगा अभी तो क्या हो रहा है मैं unit test ले रहा हूं हर चेप्टर चेप्टर का ले रहा हूं बट एक बार मैं final टेस्ट लोगा इसमें से कुछ questions आ सकते हैं उस paper में और थर्ड टॉपर का rank है 117 बांकी बच्चे जिन्हें rank नहीं मिला है जिन्हें फर्स चेकंड थर्ड टॉपर के लिस्ट में नाम नहीं है उन्हें मैंने rank दे रखा है आप rank चेक कर लिजेगा वीडियो को pause करके थेंक्यू सो मच ठीक है और हाँ जिन बचो ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो क्योंकि जो भी मैं वीडियो एजू के लिए बनाता हूं वह आपको पता चल जाएगा और आपके life में lifetime तक काफी help मिलने वाला है इन वीडियो से ठीक है कोई computer science बहुत ही integral part हो गया है आज के दिन में ठीक है ना तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और bell icon भी प्रेस कर दीजेगा जिससे की notification भी मिल जाए थेंक्यू सो